अब जैसे ही में update पे लगाऊंगा तो यहाँ पर ये update होगा नहीं होगा देखते हैं चलो मैं बताताओं ये pending कितनी देर तक रहेगा तो यहाँ पर ये बहुत ज्यादा pending रहेगा तो इसकी लिए आप लोगों को करना क्या होगा आप लोगों को simple सा काम है इसे home button दबा देना है play store को दबा के रखना है और इसका app info में चले जाना है और आप लोगों को जाना है data uses नहीं storage वाले button पे क्लिक करना है और यहाँ पर नीचे आएगा clear data और clear all data पे क्लिक करना है तो यहाँ पर सारा सारा हट चुका है वो उपर से हट चुका लेकिन लेकिन दोस्तों आप लोगों को play store में फिर से जाना है और फिर से जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पर यह क्योंकि अब नए series से यह start होगा आप लोगों को यहाँ फिर से click करना है और आप लोगों को नीचे my apps and games में चले जाना है पहले कुछ अलग था लेकिन अब कुछ अलग है अब यहाँ पर checking for updates चलेगा तो इसके लिए हम लोगों को थोड़ा wait करना पड़ेगा हमको वही जो हमारा update है उसी को देखना यहाँ पर देखने no update available बता रहा है आप लोगों को थोड़ी देर तक wait करना है क्योंकि अभी नया नया clear data किया है तो आप लोगों को wait करना ही पड़ेगा तो मैं थोड़ा wait कर लेता हूँ तो भाई लोग अब जितने भी applications होगे सारे अपडेट यहाँ पर दिखा देंगे तो हम लोगों को वही Android system wave view वाला इसको एक बार update करना है सबसे पहले उससे पहले किसी में भी हाथ नहीं डालना है मैं बता देता हूँ क्योंकि इसको हटाना है तो इसको पहले update करना ही पड़ेगा तो यहाँ पर यह कितनी देर तक चलेगा हम लोग वेट करते हैं भी start हो चुका साहिद क्योंकि उपर देख सकते हैं आप लोग net की speed 3.8 mb per second चल रही है तो हम थोड़ा वेट करते हैं यह pending चलेगा अब ज्यादा time नहीं लिएगा क्योंकि हो जाएगा क्योंकि पीछे भी मैंने वीडियो में बताया है इसको ख्रोम को और इसको किस तरह अपडेट करना है तो वही तरीका इस बार भी अपनाना है तो यहाँ पर हम लोग वेट करते हैं थोड़ी देर के लिए और तब तक मैं वीडियो पोज कर लेता हूँ हाँ तो भाई लोग यहाँ पर जो पेंडिंग था वो हट चुका है और 99% डाउनलोड हो चुका है और इंस्टोल भी हो चुका है तो बस थोड़ी ही देर और वेट करते हैं और यह आप लोगों का Google जो Android सिस्टम वेब यह इंस्टोल हो चुका है इसको अनिस्टोल कभी मत करना है क्योंकि अनिस्टोल यह नहीं होता है अनिस्टोल करोगे तो इसका ओल्ड वर्जन अनिस्टोल होगा नया वाला वर्जन नहीं होगा तो इसके लिए अब यह काम हो चुका है आज करे इतना ही मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए बाई बाई